Hey guys, welcome back to Sonia ki chotisi duniya. तो गाइस, हम Housewife के नसीब में बिल्कुल भी आराम नहीं है, बस सारा दिन काम ही करते रहो। अगर हम थोड़ी देर के लिए रेस्ट करने के लिए बैठ भी जाते हैं तो डोर बेल है जो वो बजने लगती है। जैसे कि आज मेरे साथ हुआ कि आज मैं थोड़ी देर के लिए रेस्ट करने के लिए अपने रूम में गई दोपहर में, तो डोर बेल बजनी स्टार्ट हो गई। एक के बाद एक, एक के बाद एक, मुझे बार बार गेट खोलने के लिए बाहर आना पड़ रहा था। तो फिर मैंने सोचा कि अब रेस्ट नहीं करनी है तो उठकर चलो कोई काम ही देख लेती हूँ, वो कर लेती हूँ। तो मुझे दिखा कि आज मुझे ना ये ड्रॉ है ना वो क्लीन करनी है, क्योंकि इस ड्रॉ में ना काफ़ी सारा ना हम सामान रख चुके थे। तो मैं वही देख रही थी कौन सा सामान रखने वाला और कौन सा फेंकने वाला है। तो बस मैं उसको ना सेट करने के लिए बैठ गई। तो एक ना ये मेरे पास ना बॉक्स था पड़ा हुआ, तो इसको मैंने फेंका नहीं। इसमें से जैसे कि क्रॉकरी के बैग्स, सॉरी बॉक्स होते हैं ना हमारे पास, तो ये बस वैसा ही बॉक्स था और दिखने में ना बहुत सुंदर लग रहा था। तो अब इसको ना बाहर से मैंने कुछ भी नहीं किया, ये एज इट इज़ ऐसा ही था। तो मैंने सोचा चलो इसको एक ऑर्गेनाइजर के तौर पर यूज़ कर लेती हूँ। तो मैंने इसको इस तरह से अपने ड्रॉ में रख दिया और इसमें ना सामान मैं अपना एडजस्ट करने लग गई ताकि हमें ना सामान दिख जाए कौन सा कहाँ पर पड़ा हुआ है। तो इस तरह से ना घर में हमारे ना कई काम होते हैं जो करने वाले होते हैं। तो सुबह ना मैं थोड़ा सा थक गई थी सारा काम करके, क्योंकि आज कपड़े भी धोने थे, सफाई भी करनी थी और भी आपको पता है घर के काम काफ़ी हो जाते हैं। तो मुझे था कि चलो ये काम ना मैं बाद में करूँगी, क्योंकि डस्टिंग ना आज मैंने ना सुबह की नहीं थी। तो जब मैं डस्टिंग नहीं करती ना तो मैं ना दोपहर में या शाम के टाइम कर लेती हूँ, क्योंकि हमारे यहाँ पर इतनी धूल मिट्टी तो आती नहीं है कि हम सुबह ही करेंगे या डस्टिंग करेंगे तो नीचे हमारी फ्लोर गंदी होगी, ऐसा कुछ नहीं है। तो बस मैं ना ड्रॉ क्लीन कर रही थी ना, मेरे हाथ में ना कुछ पुरानी फ़ोटोग्राफ्स लग गई, तो मैं वो देखने लगी। तो ये नमन की फ़ोटोग्राफ्स हैं, जबकि जो छोटे होते ना ये स्कूल में बना था कृष्णा। तो बस मैं ना वही देख रही थी, तो मुझे देखकर ना बहुत अच्छा लग रहा था, क्योंकि काफ़ी फ़र्क आ जाता है ना, पहले बच्चे कैसे होते हैं, बड़े होकर बच्चे कैसे हो जाते हैं, तो बिल्कुल चेंज हो जाते हैं। तो छोटे से ना नटखट बच्चे ना बहुत अच्छे लगते हैं। तो इस तरह से मेरे पास ना एक बॉक्स मुझे नज़र आया, तो मैंने इसको ना एक ऑर्गेनाइज़र के तौर पर इसको बना लिया, ताकि छोटा मोटा सामान ना मैं इसमें एडजस्ट कर लूँगी। तो इस तरह से मैंने एक ऑर्गेनाइज़र बना लिया है। तो जो छोटा मोटा सामान होगा वो मैं इसमें रख लूँगी, और जो साइड्स में है ना जो इसके, तो वो उसको मैं ना कवर कर रही हूँ इस तरह से ना, इसको पेस्ट कर रही हूँ मैं फेविबॉन्ड लगा कर, ताकि ये ना बाहर की तरफ ना निकले और ना मजबूत बन जाए। तो इस तरह के बॉक्सेस छोटे हों बड़े हों ना, मैं फेंकती बिल्कुल भी नहीं हूँ, मैं रखती रहती हूँ ताकि मेरे काम आ जाए। तो इस तरह से मैं इसको ना ड्रॉ में रख दूँगी। तो ये देखें इस तरह से ना अब मुझे पता चल रहा है कौन सा सामान कहाँ पर है। कई बार क्या होता है कि हम जल्दबाजी में ना ड्रो में सामान रखते जाते रखते जाते रखते जाते हैं, जिस वजह से वो ना काफ़ी मैसी सा हो जाता है और बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता देखने में। तो आज मैंने सोचा कि चलो ये काम है ना वो मैं कर लेती हूँ। अब साथ के साथ ना मैं डस्टिंग भी कर लूँगी, क्योंकि मैंने बताया अब रेस्ट करने का तो कोई मतलब ही नहीं बनता। तो जो काम मुझे अब दिख रहा है ना मैं वो करने लग गई हूँ, क्योंकि जब रेस्ट करनी होती है तब हमें टाइम नहीं मिलता। अगर घर के काम ख़त्म करके हम सोचते हैं कि हम कर लें तो बाहर लोग हैं जो वो हमें सोने नहीं देते हैं। सबको पता होता है कि दोपहर का टाइम सबका होता है सोने का, रेस्ट करने का, फिर भी पता नहीं क्यों बेल पे बेल कर देते हैं लोग। तो इस तरह से मेरा ना यहाँ पर मैंने ना एक ऑर्गेनाइज़र बनाया था ना, वहाँ जो फ्लावर मैंने पेस्ट किया था तो वो ना उतर गया था, तो मैंने सोचा कि चलो ये भी लगा देती हूँ। तो जो काम ना नज़र आता है ना वो करने लग जाती हूँ। तो अभी ना मेरे हस्बैंड तो सो रहे हैं, तो नमन की भी आज छुट्टी थी तो वो भी रेस्ट कर रहा है, ट्यूशन से आ चुका था। तो अब ना टाइम हो रहा है शाम का, तो नमन बोल रहा था कि उसको प्रोटीन शेक पीना है, तो मैं उसके लिए प्रोटीन शेक है वो बनाने लगी हूँ। तो उसके लिए ना मैंने बनानाज लिए हैं, तो बनानाज को कट कर दिया और साथ में मैं ना चॉकलेट्स डाल रही हूँ, चॉकलेट सिरप होता है वो डाल रही हूँ, और साथ में मैं उसके डालती हूँ पीनट्स बटर, क्योंकि उसको ना कुछ डिफरेंट लेना होता है। अभी हाँ, खाली उसको बनाना शेक ही नहीं लेना होता कि हम बनाना को कट करें और बस उसमें दूध डालकर उसको शेक बना दें, ऐसा नहीं होता, उसको ना फ्लेवर भी चाहिए होते हैं। तो इसलिए मैं उसको इस तरह से अलग अलग फ्लेवर से शेक बना कर देती हूँ। तो बस उसका शेक बन चुका है, तो बस मैं उसको शेक है जो वो मैं उसको देने जा रही हूँ। पहले थोड़ी देर ना ठंडा करूँगी, क्योंकि वो ना थोड़ा सा ठंडा होकर पीता है। मैं आइस नहीं डालती हूँ, नहीं तो उसमें ना पानी सा बन जाता है, फिर उसका फ़ायदा कोई नहीं। तो उसको शेक देने के बाद मैं बनाने लगी हूँ अपने लिए चाय, क्योंकि शाम का टाइम हो रहा है, तो चाय पीकर ही जो हमारी सुस्ती है ना वो उतरेगी, क्योंकि सोने को तो आज मिला नहीं, बिल्कुल भी रेस्ट नहीं की है। तो चलिए अब चाय पीकर ना थोड़ा सा अपना जो शरीर है वो खोल लेते हैं, क्योंकि काम पे काम, काम पे काम लगा रहा है आज। तो ये काम तो ना हमारे ख़त्म होंगे ही नहीं, हम हमें खुद ही बैठना होता है, तो नहीं तो ऐसे इस तरह से हमारे जो काम है वो तो बिल्कुल। रात को डिनर के बर्तन करने के बाद अब मैं ना सिंक को क्लीन करने लगी हूँ। तो ये देखिए आपको नज़र आ रहा ना कैसे सारी सिंक है जो पानी के दाग के साथ ना वाइट हो रखी है और देखने में ना बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है। तो मैं इसको ना इसी स्प्रे के साथ क्लीन करने लगी हूँ। मैं आपके साथ पहले भी ये स्प्रे share कर चुकी हूँ, तो मैंने आपको बताया था कि मैं इस स्प्रे के साथ आपको सिंक भी क्लीन करके दिखाऊंगी। तो मैं आज आपको ना सिंक क्लीन करके दिखाने लगी हूँ। तो बस इस तरह से ना मैंने सिंक के लिए ये लिया है स्क्रॉच ब्राइट, तो मैं इसके ऊपर ये थोड़ा सा मैंने लगाया है स्प्रे और इसको ना अच्छे से क्लीन करेंगे। तो जहाँ जहाँ पर भी ना दाग है ना आपको नज़र आ रहा है यहाँ पर, तो जैसे हम लगाएंगे तो ये जो सारे दाग हैं ना बिल्कुल छूमंतर हो जाएंगे। अगर हम ना नॉर्मली हम इसके ऊपर स्क्रब करें ना, अगर हम डिश वॉश के साथ, तब ये इस तरह से क्लीन नहीं होता है। ये स्प्रे बॉटल हम यूज़ करते हैं ना मैं तो इससे बिल्कुल अच्छे से क्लीन हो जाता है। आपको नज़र आ रहा होगा जहाँ मैंने ये स्पंज लगाया है तो वहाँ से ये बिल्कुल अच्छे से क्लीन हो रहा है। अभी आपको ना इतना पता नहीं लग रहा होगा। जब हम इसको ना वॉश करेंगे ना तो जो इसके जो दाग है ना वो बिल्कुल ना नीचे गिरने लग जाएंगे, तो आपको नज़र आएगा जब हम इसको ना पानी से वॉश करेंगे तो। तो ये देखिए अभी मैं आपको दिखाती हूँ। तो जैसे जैसे हम ना इसके ऊपर पानी डाल रहे हैं, आपको नज़र आ रहा होगा कि सारा का सारा जो इसके ऊपर की गंदगी थी ना वो सारी नीचे आने लग गई है। तो ये देखिए इस तरह से तो सारा ना क्लीन भी हो चुका है। तो वाइट वाइट दाग ना बिल्कुल भी ना अच्छे नहीं लगते। तो ये देखिए मैंने जैसे ही हाथ लगाया है ना तो आपको नज़र आ रहा होगा जो भी इसके ऊपर दाग थे वो सारे के सारे हैं जो वो नीचे पानी के साथ आने लग गए हैं। तो इसी तरह से ना मैं ये जो टैप है ये भी क्लीन करूँगी। तो ये देखें तो यहाँ पर भी काफ़ी दाग पड़ जाते हैं क्योंकि पानी के छींटे ना जाते रहते हैं जहाँ जहाँ भी, तो वो जगह ना बिल्कुल भी ना क्लीन नहीं रहती है, तो हमें उसको ना करना पड़ता है। अगर हम हाथ लगाएंगे ना तभी वो साफ़ होती है जगह, अगर हम सोचेंगे ना चलो छोड़ देते हैं तो वो ना बहुत मैसी सा लगता है। और जो घर में आता है ना तो घर में देखता है जब तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। तो मुझे तो ये होता है कि मुझे मेरे पास टाइम है ना तो मैं जहाँ जहाँ मुझे नज़र आता है कुछ तो मैं वहाँ वहाँ ना हाथ लगाती रहती हूँ और ना चमकाती रहती हूँ अपने पूरे घर को। तो ये देखें टैप है जो वो बिल्कुल चमक चुकी है। तो इसी तरह से सिंक भी मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए पहले सिंक आपको नज़र आ रही थी ना किस तरह से, अभी ना ये मैंने धोया ना तो पानी अभी सूखा नहीं है सिंक में से, इसीलिए आपको थोड़ा सा निशान नज़र आ रहा होगा। तो सिंक को क्लीन करने के बाद तो जहाँ जहाँ भी मुझे नज़र आता है तो यहाँ पर ना मेरे नैपकिन ना ख़त्म हो रहे थे तो मैंने नैपकिन लगा दिए। तो रात के टाइम है ये, तो मैं साथ के साथ ही ना जो जार वगैरह है ना वो भी अच्छे से ना क्लीन करके रख देती हूँ। तो जो टाइम ना मुझे लगता है ना जिस काम के लिए तो मैं, मैं कर लेती हूँ, क्योंकि सारा काम खुद ही करना है। तो जिस टाइम जो नज़र आता है तो वो मैं करके सोती हूँ, क्योंकि रात के टाइम भी ना हमें सोना अच्छे से नसीब नहीं होता, क्योंकि जब हम ना रात को बेड पर जाते हैं ना तो हमारा ध्यान काम की तरफ ही होता है। तो रात को सोने से पहले ना मैं नमन की ना स्कूल ड्रेस भी प्रेस करके ही सोती हूँ, क्योंकि सुबह ना कई बार लाइट का भी नहीं पता होता।
और सुबह सुबह।
सुबह तो आपको पता ही है कितनी भगदड़ होती है हमें हर काम करने के लिए, तो इसीलिए मुझे ये होता है कि रात के टाइम ही जो काम कर लूँ ना वही अच्छा है। तो मैं रात को ही नमन की ड्रेस को ना प्रेस करके ही सोती हूँ। तो बस इस Vlog को भी मैं यहीं पर एंड करने लगी हूँ। अगर आपको ये मेरा Vlog अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे Vlog को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, ज़्यादा से ज़्यादा share करना। मिलते हैं आपसे एक अलग नई video के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।